कौन से एलिमेंट के अंदर electron proton पाया जाता है, neutron एब्सेंट होता है? तो हमारा आंसर होगा हाइड्रोजन। तो हेलो एवरीवन, आज हम एक नया चैप्टर डिस्कस करेंगे, that is structure of atoms. सबसे पहले हम बात करते हैं कि डाल्टन्स ने atoms के बारे में क्या कहा। तो डाल्टन्स ने atoms के बारे में एक स्टेटमेंट दिया था कि किसी भी मटेरियल की जो सबसे छोटी यूनिट जो होती है वो होती है atoms, जिसको हम डिवाइड नहीं कर सकते। मतलब ये है कि एक मेरे पास ये मटेरियल है और इस मटेरियल को अगर मैं डिवाइड करके देखना चाहूँ कि ये मटेरियल किस चीज़ से बना है, तो वो एक टाइम ऐसा आएगा कि ये डिवाइड होते होते इतना छोटा हो जाएगा जिसको मैं atoms कहूँगा, जिसके नीचे हम अब इसको डिवाइड नहीं कर सकते। तो इस स्टेज को हम कहेंगे atoms. ये डाल्टन्स का मानना था। लेकिन यहीं पर कुछ साइंटिस्ट इसके खिलाफ थे। उन्होंने ये कहा कि ये एटम भी तो किसी ना किसी चीज़ से मिल के बना होगा। तो यहाँ से डिस्कवरी होती है फिर कि एटम से भी कोई चीज़ छोटी होती है कि नहीं होती है। तो यहाँ पर तीन साइंटिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे, वो हम बाद में देखेंगे। फिलहाल अभी ये देखते हैं कि एटम से छोटी चीज़ें होती है कि नहीं होती है। तो जब डिस्कवरी स्टार्ट हुआ और साइंटिस्टों ने रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया तो मालूम चला कि एटम से भी छोटी चीज़ें होती हैं और उनको हम कहते हैं subatomic particles. Subatomic particles. और ये सब एटॉमिक पार्टिकल्स में जो है सबसे पहले होता है electron, और electron को हम लिखते हैं ई से और इसके ऊपर एक निगेटिव चार्ज लगाते हैं। फिर होता है proton, और proton को हम लिखते हैं पी पॉजिटिव से। फिर थर्ड जो होता है वो होता है neutron, और neutron को हम ऐसे लिखते हैं, इसके ऊपर ज़ीरो शो करते हैं कि मतलब इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। तो देखो सभी atoms को अगर डिवाइड कर दें हम तो एटम से भी छोटी चीज़ें होती है जिसको हम कहते हैं subatomic particles. इसका मतलब यह है कि atoms भी छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है, जिसमें एक है electron, proton और neutron. इसका मतलब यह है कि एटम से भी छोटी चीज़ें होते हैं electron, proton और neutron, और atoms जो है ये तीनों subatomic particle से मिलकर बनते हैं। इसका मतलब यह है कि दुनिया में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके अंदर जो भी atoms पाया जाएगा वो atoms ये तीन subatomic particle से ही मिलके बने होंगे। लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, हमारे पास 118 एलिमेंट्स है। 118 एलिमेंट में से 117 एलिमेंट ऐसे हैं जिनके अंदर atoms जो है वो तीन subatomic particle से मिलकर बना है। लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन ये है कि हाइड्रोजन के अंदर हाइड्रोजन के अंदर एक electron होता है और एक proton होता है। यहाँ पर neutron जो है यहाँ पर neutron नहीं पाया जाता। और ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से एलिमेंट के अंदर electron proton पाया जाता है, neutron एब्सेंट होता है। तो हमारा आंसर होगा हाइड्रोजन। तो देखो हाइड्रोजन को छोड़ के जितने भी मटेरियल हैं उनके अंदर जो भी atoms होगा वो सब atoms जो है थ्री सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बने होंगे, electron, proton और neutron. लेकिन हाइड्रोजन जो है ये दो ही सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बना है, एक है electron और एक है proton. अब देखो देखना हम ये चाहते हैं कि ये जो तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, electron, proton और neutron, ये atoms में कहाँ पर होता है। मतलब यह है कि ये electron, proton और neutron atoms में कहाँ पर पाया जाता है, किस तरीके से इसकी अरेंजमेंट होती है। तो सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ एटम के एक स्ट्रक्चर पे। तो देखो एटम के जो बीच में एक स्ट्रक्चर होता है, इस चीज़ को हम कहते हैं nucleus. और इस nucleus के अंदर दो चीज़ें पाई जाएंगी, एक होगा proton और एक होगा neutron. तो हमें पता चल गया कि nucleus के अंदर ही proton और neutron पाए जाएंगे। एक हमारा सब एटॉमिक पार्टिकल्स बच गया electron. तो ये electron जो है ये nucleus के सराउंडिंग में एक रास्ता होता है, एक पाथ होता है, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस चीज़ को हम कहते हैं orbit, या इसी को कई बार हम shell या energylevel कहते हैं। तो इस orbit के अंदर इलेक्ट्रॉन्स रहता है। अब ये ऑर्बिट्स जो हैं ये ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। जैसे मैंने एक ही बनाया है, यहाँ पर मैं एक और रिंग बना सकता हूँ, इसी तरीके से एक और रिंग मैं बना सकता हूँ यहाँ पर। तो जितना ज़्यादा हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होगा तो उसको रखने के लिए हमें ज़्यादा orbit की ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पर एक चीज़ देखो, nucleus के जो सबसे पास रहता है orbit, उसके अंदर दो ही इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, उसके बाद आठ, फिर अठारह, इस तरीके से। तो ये हम बाद में देखेंगे कि कितने किस रिंग में होने चाहिए, कितने इलेक्ट्रॉन्स किस orbit में होने चाहिए और ऐसा क्यों करते हैं, ये बाद में हम देखेंगे। फिलहाल आप इतना समझो कि electron की जो पोजीशन है वो orbit में है और proton और neutron की जो पोजीशन है वो nucleus के अंदर है। यानी nucleus में proton neutron पाया जाएगा, orbit में इलेक्ट्रॉन्स पाया जाएगा। इतनी बात जो है आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब देखो nucleus और ये जो है orbit, इनके बीच में आपको ये गैप दिख रही है, या हम ये कहें कि ये एक orbit है और ये दूसरा orbit है। तो मैं इसको नाम देता हूँ एक orbit, दूसरा orbit, तीसरा orbit, ऐसे ही चौथा होगा, ऐसे ही पांचवा होगा। तो मैं नंबर्स में भी इसको कह सकता हूँ या इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स में भी इसको जो है मैं डिसाइडेड करके बता सकता हूँ। तो अगर फर्स्ट वाले रिंग को अगर इंग्लिश में लिखना चाहेंगे तो हम ऐसे लिखेंगे के shell, सेकंड वाले को एल shell, थर्ड वाले को एम और इसको एन। तो इस तरीके से हम नंबर और अल्फ़ाबेट्स दोनों में हम बता सकते हैं कि नंबर ऑफ orbit कितनी है। यहाँ से आपको एक चीज़ दिख रहा होगा कि nucleus और orbit के बीच में कुछ गैप है, या मैं ये कहूँ कि ये एक orbit है, ये दूसरा orbit है, इन दोनों के बीच में भी ये आपको गैप दिख रहा है, तो और इसके बीच में भी गैप दिख रहा है। इस गैप को हम एनर्जी गैप कहते हैं। और यहाँ से एक आपको स्ट्रक्चर दिख रहा होगा कि जिसमें nucleus भी है और nucleus के अंदर proton है, neutron है, यहाँ पर orbit है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पर एनर्जी गैप है, यहाँ पर ये जो है shell है कुछ, इनका नंबर्स दिया गया है। तो ये आपको एक स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, that is called as structure of atom. इसी को हम कहते हैं structure of atom. और इस चैप्टर में हमें यही पढ़ना है कि electron का खोज कैसे हुआ, proton का खोज कैसे हुआ, neutron का खोज कैसे हुआ। हम आज बहुत ही आसानी से ये स्ट्रक्चर बना देते हैं, लेकिन जब स्टार्ट इसका हुआ था, डिस्कवरी जब इसका हुआ था, तो बहुत सारे साइंटिस्टों ने अलग-अलग स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। जो सबसे सक्सेसफुल स्ट्रक्चर जो हम बनाते हैं वो यही वाला स्ट्रक्चर है जो नील बोर्स ने दिया था। तो वो तो बाद में हम देखेंगे, फिलहाल फिलहाल हम नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि electron की खोज कैसे हुई, electron की खोज किसने की है और इलेक्ट्रॉन्स के कौन-कौन से कैरेक्टर्स या फीचर्स होते हैं।